Hello children, I welcome you all to our series Information से Success तो आज हम बात करने जा रहे हैं जो हमारा आज का topic होगा वो होगा JE exams delay, कि JE के exams जो delay हो रहे हैं, इसकी date क्या हो सकती है और क्या होने वाली है और market में क्या ऐसे circumstances चल रहे हैं जिसकी वज़े से इसके delay होने के chances बढ़ते जा रहे हैं So first of all, I am very much hoping कि आप लोग सब अपना ध्यान रख रहे होंगे and you are being safe तो ये चीज़ आप बिल्कुल important अपने दिमागों फिट करना कि सबसे पहले health होती है तो be safe and stay home तो अब हम बात करने जा रहे हैं अगर हमारा हम पहला point लेकर चलें तो जो circumstances हमारे जिमाग में भी चल रहे हैं जो first circumstances वो हमारा क्या है increasing omicron cases इंडिया में omicron cases बहुत जादा बढ़ रहे हैं guys you all know about it तो अगर ये cases ऐसे ही बढ़ते रहेंगे तो exams दिले होना तो it's very obvious no ठीक है तो अगर हम बात करें आपने अगर एक official news सुनी हो नहीं भी सुनी हो तो मैं आपको बता देती हूँ क्या official news है कि first to ten February के बीच में ये जो third wave है ये बहुत जोर से सब को strike करने वाली है ठीक है ये बहुत peak पे जाने वाली है in comparison to second wave ठीक है तो एक तो ये point हमारा हो गया second is हमारे पास assembly polls आप लोगों को ये चीज़ अच्छे से पता ही होगी कि ये elections आने वाले हैं ठीक है तो ये elections जो आने वाले हैं आप भी ये चीज़ जानते हैं elections जब भी होते हैं तो ये लोग बिलकुल भी safety पे ज़्यादा ध्यार नहीं देते हैं तो अगर ये लोग safety पे ध्यार नहीं देंगे तो it is very obvious and you know about it क्या होगा cases all ज़्यादा increase होंगे और इसी तरीके से cases increase होते रहे तो ये तो मानके चली है कि date तो आगे shift होनी ही होनी है ठीक है अब हम बात करते हैं अभी तक क्या होता था as you all know अभी तक क्या होता था हमारे mains के 4 attempt होते थे ठीक है और अभी भी वही होने के chances है ऐसा नहीं कि उसमें कोई change आ सकता है आ सकता है maybe but we'll prepare for कि हाँ 4 chances ही हमें मिलने वाले है mains के लिए तो see guys अगर February तक पहले क्या date आई थी कि mains exam की एक chances थे कि February में ये exam conduct हो सकता है but due to both of these circumstances I'm telling you कि exam FAB में होने के chances तो rare ही लग रहे है ठीक है तो अगर इसके FAB में होने के chances rare है तो हम क्या मान के चलेंगे हम मान के चलेंगे see guys इसका आपका exam हो सकता है March end से लेकर April first week तक ठीक है आपका exam इसके बीच में आ सकता है mains का exam March end से लेकर April first week तक अब हम बात कर रहे हैं अगर ये जो चार attempt है ये consecutive ways में होते है ठीक है अगर ये सबसे बाले बात के चला हम April first week लेके चलते है April, May, June, July अगर July भी हमने touch कर लिया चार मन्थ, चार attempts ठीक है इतना तो आप लोग को ही पता है तो उसके बात क्या होने वाला है हमें result के लिए time चाहिए अगर result वहाँ जाके result बनेगा, result आएगा, सब कुछ process वो धीरे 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 होएगा तो हमारा जो advanced है, ठीक है हमारा advanced कब टकराने के chances लग रहे हैं? August end हो सकता है क्या हो सकता है? August end होने के chances हमें लग रहे हैं अगर August end या फिर September starting आप मान के चलिए तो भी अपने पास क्या है time? कितना time मिल रहा है? अपन को 5 months तो मिल ही रहे हैं और 5 months आप अपना target बना के चलेंगे कि 5 महिने के हंदर हमें ये पूरा हमारा course का revision बिलकुल अच्छे से करना है अगर आप ये revision बहुत अच्छे से कर लेते हैं, देखो guys हमेशा क्या करना चाहिए? लाइफ में आपको हमेशा worst के लिए prepare रहना चाहिए, ठीक है? best हो, वो तो होगा ही सही, ठीक है? वो तो obviously होगा but you have to always prepare for the worst, मैं आपको एक line भी बोलूँगी prepare for the worst but expect the best तो हम लोग सबसे worst worst condition लेके चल रहे हैं कि अगर चार महीने हमें लग गए चार महीने हमें mains में लग गए, उसके बाद हमें एकात महीने का gap में लेगा तो advance हमारा August to September में आ सकता है तो इसके लिए हमें जोरो शोरो से पूरी practice, पूरा revision आप लोग अपना ध्यान पूरा focus होके लगाई है Omicron हो गया, polls हो गया, आप लोग इन पर कोई ध्यान मत दीजाए ये सब चीजा चलती रहेंगी but you have to only focus on your exams and please, please start working hard for it ठीक है? Remember children, with each and every passing day, you are one step closer to your dream IIT if you work hard, if you work very hard and put your extra efforts in it then only it will get possible, okay So with this, I just want to conclude my lines by saying there is a very little difference between extraordinary and ordinary and what is that? Extra in it So every time in your life while doing anything, you have to give your extra thing in it and if you will do that, you will surely be succeeding in your life like anything Okay, so with this, I want to end my today's video I hope you have liked it and be safe, stay home, stay happy Thank you everyone, if you haven't subscribed the channel yet please go like, share and subscribe the channel for more upcoming updates Thank you everyone